हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं मोहसिन, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ने वाले हैं थोड़े से इंपॉर्टेंट माउंटेन्स के बारे में, साथ ही साथ हम पढ़ेंगे कुछ रिवर्स के बारे में। रिवर्स का सोर्स कहाँ से है उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। So without wasting a single minutes let's head towards our video lecture. Okay, so सबसे पहले हमारा मरवार, अरवली और मेवाड़ को हम याद रखेंगे। हम सब सबसे पहले यहाँ पे मैप में देखते हैं उसको। ये देखिए मरवार है सबसे पहले ऊपर में, मरवार प्लेट्यू, बाद में अरवली रेंज आएगा और बाद में आएगा मेवाड़ प्लेट्यू। ओके, सो मरवार का एम ए आर को कंसिडर करेंगे हम तो मरवार हो जाएगा। ओके, और बाद में ए आर को अगर कंसिडर करेंगे सो अरवली हो जाएगा, और बाद में दोबारा एम के ऊपर वापस जाएंगे तो हमारा हो जाएगा मेवाड़ प्लेट्यू। ओके, थोड़ा सा फास्ट हो गया, देखते आराम से। ओके, देखिए मर को कंसिडर करेंगे, सो मर को अगर टोटल कंसिडर करेंगे तो मरवार प्लेट्यू हो जाएगा। ओके, बाद में ए आर को कंसिडर करेंगे, सिर्फ ए आर को अगर कंसिडर करेंगे वो अरवली के लिए हो जाएगा, A R of Aravalli is A R of Mar. उसके बाद में दोबारा एम के ऊपर वापस जाएंगे और हमारा हो जाएगा वो मेवाड़। ओके, सो ये जो कन्फ्यूजन है हमारा मेवाड़ ऊपर है या मरवाड़ ऊपर है, सो वो हमारा यहाँ पे दूर हो जाएगा। उसके बाद में हम चलते हैं विंध्या, नर्मदा और सातपुरा की तरफ। ओके, मैप में देखते हैं सबसे पहले, ये देखिए विंध्या रेंज आपको दिख रही होगी यहाँ पे। उसके बाद में आती है सातपुरा रेंज। ओके, उसके बीच में है नर्मदा, उसके बीच में क्या है नर्मदा। सो हम इसको अच्छे से देखते हैं एक बार। विंसा कंसिडर करते हैं, जो गांधी जी करते थे वो थी अहिंसा, हम करेंगे विंसा। ओके, विंसा में अगर देखेंगे तो वी आई मतलब हो जाएगा विंध्या के लिए, ओके, सा मतलब हो जाएगा सातपुरा के लिए, और इसका एन जो है बीच में का विंसा का वो हो जाएगा नर्मदा के लिए, जो कि बीच में पड़ती है विंध्या और सातपुरा के। ओके, अब सातपुरा के बाद क्या आता है, सातपुरा का जो टीपी है उसको कंसिडर करेंगे, सातपुरा के टीपी को कंसिडर करेंगे वो हो जाएगा हमारा तापी। ओके, सातपुरा के नीचे आएगा फिर तापी। देखते हैं यहाँ पे विंध्या रेंज और सातपुरा रेंज के बीच में नर्मदा हो गई हमारी। सातपुरा के टीपी को कंसिडर करेंगे भाई, टीपी को कंसिडर करेंगे तो आ जाएगा तापी हमारा, सो रिवर तापी। तापी से एक स्टेटमेंट बनता है, वो हम देखते हैं क्या स्टेटमेंट है। ओके, तापी के गोद के भीमा कृष्णा, तापी के गोद के Bhima Krishna. Okay, so Tapi for Tapi river, के का कोई मतलब नहीं है कि गोद फॉर गोदावरी, के that is Kalsubai, Kalsubai एक पिक है, सो उसको याद रखने के लिए मैंने सिर्फ बीच में डाल दिया। तापी के गोद के भीमा कृष्णा, भीमा फॉर भीमा नदी, कृष्णा फॉर कृष्णा। ओके, सो सबसे पहले आती है हमारी तापी। ओके, सो तापी का उगम कहाँ से है, तापी का जो सोर्स है वो कहाँ से, वो देखेंगे। तो तापी कहाँ से बहती है सबसे वो, वो पता करते हैं। तो महाराष्ट्र और एमपी में से ये तापी जो है वो फ्लो करती है, महाराष्ट्र और एमपी। ओके, तापी। उसके बाद में ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट में इसका यह है सोर्स, बैतूल डिस्ट्रिक्ट में है तापी का। ओके, बाद में क्या बोल सकते हैं कि सातपुरा, सातपुरा में इसका उगम है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में तापी का। नेक्स्ट आती है हमारी Godavari. Godavari is the second longest river in India, second longest river अगर बोल सकते हो गोदा-, गोदावरी को सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर बोलते हैं। ओके, साथ ही साथ में इसका जो त-, सोर्स है वो त्र्यंबकेश्वर में है, महाराष्ट्र में। कहाँ पे? त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र में गोदावरी का उगम है।
बाद में आते हैं कलसुबाई। कलसुबाई ये पिक है और कुछ नहीं है। सो कलसुबाई गोदावरी और भीमा के बीच में आता है, ऐसा कंसिडर कर सकते हैं। ओके, अब भीमा का जो उगम है वो कहाँ से है? भीमा का है ये भीमा शंकर में। भीमा शंकर आता है महाराष्ट्र में ही आता है भीमा शंकर, सातपुरा हिल्स, सह्याद्री हिल्स में आता है। ओके, सह्याद्री हिल्स में भीमा का उगम है। ओके, महाराष्ट्र में। कृष्णा का भी महाराष्ट्र में ही उगम है। सो कृष्णा है महाबलेश्वर में उसका उगम है, महाराष्ट्र, कृष्णा महाबलेश्वर महाराष्ट्र। सो इस तरीके से हम इन सभी नदियों के बारे में याद रख सकते हैं। सो तापी के गोद के, तापी फॉर तापी, गोद फॉर गोदावरी, के फॉर कलसुबाई, भीमा और कृष्णा, तापी के गोद के भीमा और कृष्णा। ओके, उसके बाद साथ सामने चलते हैं और देखते हैं क्या है। मैं कल बाघेल जाऊंगा, छोटा राजमहल देखूंगा। ओके, मैं कल कहाँ जाऊंगा? बाघेल जाऊंगा, छोटा राजमहल देखूंगा। सो मैकल फॉर मैकाल रेंज, यहाँ पे देख सकते हैं मैकल फॉर मैकाल रेंज, मैं कल बाघेल जाऊंगा, Baghel for Baghelkhand plateau. So Maikal range, Baghelkhand plateau. क्या देखूंगा? छोटा राजमहल देखूंगा। ओके, छोटा फॉर छोटा नागपुर प्लेट्यू और Rajmahal for Rajmahal hills. Okay, so इस तरीके से हम इसको याद रखेंगे। मैकाल रेंज, बाघेलखंड प्लेट्यू, छोटा नागपुर प्लेट्यू, फिर राजमहल रेंज, इन सबको इस कर्व में हम ला सकते हैं ऐसे। Okay, so Maikal for Maikal range, Baghel for Baghelkhand plateau, बाद में छोटा फॉर छोटा नागपुर प्लेट्यू, फिर राजमहल रेंज फॉर ये राजमहल के लिए। ओके, देख लिया। उसके बाद में हम चलते हैं सामने, ये चंबल, सिंध, बेटवा, केन, किस तरीके से हमको ये एक लाइन में ऐसी याद हो जाएंगी। चंबल, सिंध, बेटवा, केन, उसके बाद में आता है सन। ओके, सो ये इस तरीके का सीक्वेंस पूछते हैं। अगर हमको बोला जाए कि वेस्ट से लेके या फिर नॉर्थ वेस्ट से लेके नॉर्थ ईस्ट की तरफ अगर हम बढ़ेंगे तो कौन कौन सी रिवर्स आएंगी। ओके, सो सबसे पहले है चांद, सॉरी चंबल, बुंदेलखंड, सिंध, बेटवा, केन। ओके, उसके बाद में आता है सन भी आता है। ओके, एस ओ एन, सन भी आएगा। सो यहाँ पे देखिए चांद फॉर, पूरा स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं एक बार। चांद की बूंद सी बेटी का सन, चांद की बूंद है फॉर एग्जाम्पल, उसकी तरह एक बेटी है तो उसका सन। ओके, चांद की बूंद की बेटी का सन। ओके, चांद की बूंद। ओके, चांद मतलब Chambal, C H A of Chand is C H A of Chambal, की का कोई मीनिंग नहीं है। बूंद फॉर बुंदेलखंड, बुंदेलखंड प्लेट्यू है मुझे पता है, रिवर नहीं है। उसके बाद में C, C for Sindh. Okay, बेटी, बेटी का बी ई टी, वो बेटवा का बी ई टी हो जाएगा। का का जो के है वो हमारे केन का केन हो जाए, के हो जाएगा। ओके, सन जो है वो सन हो जाएगा। इस तरीके से हम याद रख सकते हैं। चांद की बूंद सी बेटी, चांद की बूंद होती है फॉर एग्जाम्पल उसके जैसी बेटी है उसका सन। ओके, चांद की बूंद सी बेटी का सन। सो चंबल, बुंदेलखंड, सिंध, बेटवा, केन। ओके, सो इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। बाद में है do not pass Anil. Okay, ये देखिए पहले चंबल, सिंध, बेटवा, केन और फिर सन। ओके, इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। ये एक पूरे लाइन में आ जाएगा। उसके बाद में है Do not pass Anil okay do not pass Anil do for Doddabetta D of do is D of Doddabetta then not का एन जो है वो नीलगिरी हिल्स का एन आ जाएगा। Pass for pass of Palghat pass P P okay Palghat pass और ये pass okay Anaimudi that is Anil को पास मत करना। So do not pass Anil Anil for Anaimudi okay so A N of Anil is A N of Anaimudi so इस तरीके से, और अनाईमुड़ी अगर आपको पता है तो वेस्टर्न घाट का सबसे बड़ा पीक है अनाईमुड़ी ओके हम देख सकते हैं इसको। नीलगिरी हिल्स सॉरी डोडा बेट्टा सबसे पहले। Do not not for Nilgiri hills pass for Palghat pass Anil for Anaimudi. So इस तरीके से एक सीक्वेंस में आ जाएगा ये ओके सीक्वेंस में आ जाएगा। अब देखते हैं सबसे पहले बुंदेलखंड प्लेटू जो हमने देखा था, वो कहाँ पे है? बुंदेलखंड प्लेटू का जो लोकेशन है, वो लोकेशन पड़ता है उत्तर प्रदेश एमपी और बॉर्डर ऑफ़ मध्य प्रदेश। बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश एमपी में पड़ता है ओके और मोस्ट ऑफ़ the reason जो है बुंदेलखंड का, वो पड़ता है मध्य प्रदेश में okay most of the region of Bundelkhand in Madhya Pradesh. उसके बाद में चलते हैं बागेलखंड की तरफ़। बागेलखंड जो है, बागेलखंड प्लेट्यू हमारा, वो है north east of MP MP के नॉर्थ ईस्ट में पड़ेगा। बाद ही, साथ ही साथ में south east of UP UP के साउथ ईस्ट में पड़ेगा बागेलखंड प्लेट्यू एमपी के नॉर्थ ईस्ट में। उसके बाद में चलते हैं सामने, छोटा नागपुर प्लेटू झारखंड का सबसे ज़्यादा रीजन कवर करता है छोटा नागपुर प्लेटू। साथ ही साथ में उड़ीसा में फैला हुआ है, वेस्ट बंगाल में भी फैला हुआ है, बिहार में भी, छत्तीसगढ़ में भी फैला हुआ है, ओके। और इसके साउथ में आती है महानदी, ये देखिए महानदी उसके साउथ में आती है। उसके बाद में राजमहल हिल्स, वो इस तरफ़ जाएगा, झारखंड में ही आता है वो। उसके बाद में चलते हैं सामने। सामने हमने ईस्टर्न घाट का सबसे बड़ा पिक नहीं देखा है तो ईस्टर्न घाट का हमको पिक होना पता होना चाहिए। तो ये ईस्टर्न घाट हो गया, ईस्टर्न घाट का सबसे बड़ा पिक है हमारा जिंदगड़ा पिक। ओके, ये नया नया मतलब डिस्कवरी है शायद जिंदगड़ा पिक, इसके पहले दूसरा कोई था, ये जिंदगड़ा पिक आपको याद रखना है। So thanks for watching this video, have a nice day guys, I love you all.